नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में अप्रैल से बदलेगा स्कूलों का समय, 30 जून तक 11 बजे मिलेगा मिड डे मील। Jharkhand के सरकारी के साथ साथ निजी स्कूलों में अप्रैल महीने से प्रातःकालीन हो जाएगा। स्कूलों में चल रहे डे शिफ्ट की जगह अगले तीन महीने तक यानी 30 जून तक स्कूलों का संचालन मॉर्निंग शिफ्ट में होगा। सरकारी स्कूल दो घंटे पूर्व शुरू होंगे, वहीं अन्य निजी स्कूल भी एक से दो घंटे पहले संचालित होंगे। वर्तमान में सरकारी स्कूलों का संचालन सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक होता है। वहीं मॉर्निंग शिफ्ट हो जाने से सुबह सात बजे से दोपहर एक बजे तक कक्षाएं चलेंगी। एक अप्रैल शनिवार की वजह से तीन अप्रैल से स्कूलों में नियमित रूप से मॉर्निंग क्लास शुरू हो सकेगी। बता दें, शिक्षा विभाग के निर्देश के अनुसार मॉर्निंग शिफ्ट की क्लास के बाद इंडोर व आउटडोर गेम कराया जाएगा। ऐसे में अभी भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि गर्मी में दोपहर एक बजे से दो बजे तक बच्चे खुले मैदान में कैसे खेलेंगे। इस पर शिक्षक संगठनों के साथ साथ Jharkhand विधानसभा में भी विधायकों ने आवाज़ उठाई थी, लेकिन अब तक इसमें बदलाव नहीं किया जा सका है। सरकारी स्कूलों में मॉर्निंग शिफ्ट होने से छः बजकर पैंतालीस मिनट तक शिक्षकों को पहुंचना होगा। मौसम विभाग के अनुसार जारी पूर्वानुमान के मुताबिक 29, 30, 31 मार्च और 1 अप्रैल को आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं मेघ गर्जन के साथ साथ वर्षा होने की भी संभावना है। वहीं 2 और 3 अप्रैल को आसमान मुख्यतः साफ और मौसम शुष्क रहेगा। बता दें कि मौसम विभाग ने लोगों को चेतावनी दी है कि लोगों से सतर्कता बरतने की नसीहत दी है और सुरक्षित स्थान पर रहने की भी सलाह दी है। वहीं बता दें, पिछले 24 घंटे में राज्य में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्ज की बारिश भी हुई है। सबसे अधिक वर्षा 10 मिलीमीटर पश्चिमी सिंहभूम में दर्ज किया गया। वहीं सबसे अधिक उच्चतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस जमशेदपुर में, जबकि सबसे कम न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस सिमडेगा में दर्ज किया गया। सीएम Hemant ने 26 वेटनरी डॉक्टरों को सौंपा पत्र। समेकित बिरसा ग्राम विकास योजना सह कृषक पाठशाला के लिए सूचीबद्ध एजेंसी और पशुधन आपूर्तिकर्ताओं के साथ एमओयू और नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम का आयोजन Jharkhand मंत्रालय सभागार में आयोजित हुआ। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने 26 पशु चिकित्सकों और सात कर्मियों को नियुक्ति पत्र प्रदान किया। इस दौरान 17 एजेंसियों के साथ एमओयू किया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा कि कृषि सिर्फ अर्थव्यवस्था ही नहीं बल्कि मानव व्यवस्था को भी मजबूत करती है। विशेषकर Jharkhand जैसे राज्य की आत्मा कृषि में बसती है, क्योंकि यहाँ की 70% आबादी कृषि और पशुधन से जुड़ी है। ऐसे में सरकार का कृषि और किसानों के विकास पर विशेष फोकस रहा है।
शहीद नीलांबर पीताम्बर के गांव का होगा कायाकल्प। गढ़वा जिला मुख्यालय स्थित गोविंद उच्च विद्यालय के मैदान में मंगलवार को Jharkhand के वीर शहीद स्वतंत्रता सेनानी नीलांबर पीताम्बर का एक सौ चौंसठवां शहादत दिवस मनाया गया। खरवार आदिवासी एकता संघ के तत्वावधान में आयोजित कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्य अतिथि मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने किया। इस दौरान मंत्री ने नीलांबर पीताम्बर के वंशज को मंच पर माला पहनाकर एवं शॉल ओढ़ाकर सम्मानित भी किया। वह कहा है कि आज हम सभी स्वतंत्रता सेनानी वीर शहीद नीलांबर पीताम्बर की शहादत के बदौलत ही स्वतंत्र भारत के निवासी कहे जाते हैं। आगे उन्होंने कहा है कि आज़ादी के बाद आदिवासियों मूलवासियों की स्थिति काफ़ी खराब थी। दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने जोरदार आंदोलन कर महाजनी प्रथा को समाप्त किया एवं लड़कर मूलवासियों आदिवासियों का राज्य अलग बनवाया। Ranchi में शुरू होगी बैटरी संचालित एसी बसों की सेवा। Jharkhand में बैटरी संचालित एसी बसों के परिचालन को लेकर धरातल पर तैयारियां पूरी कर ली गई है। राजधानी Ranchi से इसकी शुरुआत हो रही है, जो धीरे धीरे अन्य जिलों में भी लागू की जाएगी। Ranchi के लिए 24 एसी बसों की खरीदारी को स्वीकृति प्रदान की गई। बता दें, केंद्र सरकार के परामर्श के आधार पर इस व्यवस्था को शुरू करने की तैयारी की गई है। आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने इसको लेकर कुछ दिनों पूर्व ही सरकार को निर्देश दिया था। मंत्रालय ने सुझाव दिया था कि Ranchi में बसों का परिचालन पीपीपी मोड पर किया जाए। अभी तक की तैयारियों के अनुसार राजधानी Ranchi में बसों का संचालन पूर्व से निर्धारित तेरह रूट और 110 पड़ावों के आधार पर किया जाएगा। एसी इलेक्ट्रिक बसों के लिए चौड़ी सड़कें चाहिए। अभी मेन रोड समेत प्रमुख सड़कों पर ही बसों का परिचालन किया जाएगा। राजीव अरुण एक्का से दूसरे दिन 12 घंटे पूछताछ। ईडी का शिकंजा राजीव अरुण एक्का पर कसता जा रहा है। मंगलवार को ईडी ने उनसे 12 घंटे तक पूछताछ की है। इस दौरान ट्रांसफर पोस्टिंग में विशाल चौधरी की भूमिका मामले में भी एक्का को ईडी के सवालों का सामना करना पड़ा। बता दें, मुख्यमंत्री के पूर्व प्रधान सचिव और वर्तमान में Jharkhand सरकार के पंचायती राज विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का से ईडी ने लगातार दूसरे दिन भी बारह घंटे तक पूछताछ की है। इस दौरान राजीव अरुण एक्का अपने ऊपर लगे आरोपों से किनारा करते नजर आए। देर रात बाहर निकलने के बाद भी राजीव अरुण एक्का ने मीडिया कर्मियों से कोई बातचीत नहीं की है। विधानसभा में अवैध नियुक्तियों पर Jharkhand हाईकोर्ट सख्त। Jharkhand विधानसभा में हुई अवैध नियुक्ति के मामले में हाई कोर्ट ने सख्त रुख दिखाया है। कोर्ट ने इस मामले में राज्य सरकार और सचिव से जवाब मांगा है। बता दें, वर्ष 2005 से वर्ष 2007 के बीच में Jharkhand विधानसभा में करीब डेढ़ सौ लोगों की अवैध नियुक्ति की जांच की मांग वाली जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए Jharkhand हाईकोर्ट ने राज्य सरकार और विधानसभा सचिव से जवाब मांगा है।
Jharkhand में मां और बच्चों की हर मौत के कारणों की होगी जांच। Jharkhand में अब किसी भी मां और शिशु की मौत होने पर उनके मौखिक परीक्षण किया जाएगा। भारत सरकार के निर्देश पर राज्य सरकार ने भी उसकी रिपोर्टिंग अनिवार्य कर दी है। परीक्षण के बाद मौत के कारणों का पता चलने पर मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य में कराई गई कमियों को दूर किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग की ओर से मातृत्व स्वास्थ्य कोषांग के नोडल अफसर ने राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज और सभी सिविल सर्जनों को इस बाबत निर्देश जारी कर दिया है। नोडल अफसर ने सभी मेडिकल कॉलेजों के अधीक्षक और सिविल सर्जनों को कहा है कि वित्तीय वर्ष 2022-23 में आपके क्षेत्र संस्थान में हुई सभी मातृ मृत्यु की जांच मौखिक शव परीक्षण कराकर उसकी रिपोर्ट कराएं। गढ़वा में बर्ड फ्लू नहीं। गढ़वा जिले में बर्ड फ्लू जैसी कोई स्थिति नहीं है। लोग निश्चित होकर चिकन व इससे बने व्यंजकों का स्वाद ले सकते हैं। यह जानकारी जिला पशुपालन पदाधिकारी सतन कुमार पंडित ने दी है। उन्होंने बताया है कि Jharkhand के कुछ जिलों में बर्ड फ्लू की सूचना के बाद विभाग के निर्देशानुसार नवंबर महीने से ही गढ़वा जिले में एहतियातन बरती जा रही है। इधर कांडी एवं भवनाथपुर प्रखंड के विभिन्न पोल्ट्री फार्म से सैंपल एकत्रित किया गया था। इसकी जांच के लिए पहले इसे Ranchi, फिर वहां से भोपाल लैब भेजा गया था। वहां से मिली जांच रिपोर्ट में दोनों सैंपल निगेटिव हैं। साथ ही सतन कुमार पंडित ने बताया कि बर्ड फ्लू को लेकर जिले में रैपिड रिस्पॉन्स टीम भी गठित की गई है। Jharkhand में 30 जून तक स्कूल छः पैंतालीस से। सरकारी स्कूलों में मॉर्निंग शिफ्ट होने पर छः पैंतालीस तक शिक्षकों को स्कूल में पहुंचना होगा। वहीं सात बजे से सवा सात बजे तक प्रार्थना सभा होगी। उसके बाद क्लास में हाजिरी ली जाएगी और सात बजकर पच्चीस मिनट से पहली घंटी होगी। बता दें पहली दो घंटी पैंतालीस पैंतालीस मिनट की होगी और उसके बाद पाँच मिनट का ब्रेक दिया जाएगा। तीसरी, चौथी व पाँचवीं घंटी चालीस चालीस मिनट की होगी। वहीं ग्यारह बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक मध्याह्न भोजन के लिए समय तय किया गया है। इसके बाद छठी घंटी चालीस मिनट की, पाँच मिनट का ब्रेक और सातवीं घंटी पैंतीस मिनट की होगी। स्कूल की अवधि खत्म होने से दस मिनट पहले बच्चे एकजुट होंगे और एक अच्छे दिन के लिए ईश्वर का धन्यवाद करेंगे। इसके बाद एक घंटे इंडोर व आउटडोर गेम हो सकता है। Jharkhand में सात साल से जे टेट परीक्षा नहीं। Jharkhand में पिछले सात साल से जे टेट की परीक्षा नहीं हुई है। वहीं सी टेट पास अभ्यर्थियों को सहायक आचार्य के लिए आवेदन करने की अनुमति भी नहीं है। इसके चलते टीचर ट्रेनिंग के बाद सी टेट पास कर चुके अभ्यर्थी सरकारी शिक्षक नहीं बन पा रहे। मालूम हो कि Jharkhand बनने के बाद पहली बार 2013 और फिर 2016 में जे टेट की परीक्षा हुई थी। उसके बाद से जे टेट परीक्षा नहीं हो पाई है। ऐसे में इस बार भी सी टेट पास अभ्यर्थी Jharkhand में सहायक आचार्य पद की नियुक्ति के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे।
हजारीबाग में शस्त्र और शास्त्र की पूजा। हजारीबाग में सप्तमी को पहली बार शस्त्र और शास्त्र की पूजा बिहारी दुर्गा मंडप में किया गया। यहाँ विधि विधान और मंत्रोच्चारण के साथ परंपरागत हथियार, तलवार, बाना, लाठी आदि की पूजा की गई। इसके साथ ही हनुमान चालीसा और रामचरितमानस का भी पूजा अर्चना की गई। उसके बाद लगभग 150 लोगों को प्रसाद स्वरूप हथियार दिया गया। बता दें, कार्यक्रम का आयोजन हजारीबाग के कुलदीप कृष्णा, सन्नी सिन्हा और सचिन कुमार पांडे, पवित्र कुमार और करण उर्फ बप्पी ने किया है। समाज के कई गणमान्य लोगों और पत्रकारों को भी पारंपरिक हथियार, हनुमान चालीसा और अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। राज्य के विश्वविद्यालयों में होगी आर्चरी की पढ़ाई। राज्यपाल राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि राज्य के विश्वविद्यालय ऐसा लीडर पैदा करे जो समाज में परिवर्तन ला सके, जिस पर राज्य और देश को गर्व हो। वह विनोबा भावे विश्वविद्यालय में सोमवार को कुलपति सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि राज्य के विश्वविद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति जल्द होगी, इस दिशा में वे आगे बढ़ रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में आर्चरी, तीरंदाजी की पढ़ाई होगी। उन्होंने कहा है कि उन्हें पता है कि राज्य के विश्वविद्यालय शिक्षकों की कमी झेल रहे हैं, वे नियुक्ति करवाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। इसके लिए अलग आयोग के गठन के लिए सरकार से बात की जाएगी। एक बात की कोशिश करेंगे कि जो भी नियुक्ति हो वह मेरिट पर हो, इसके लिए हम लोग को विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। Jharkhand में नए सिरे से होल्डिंग टैक्स का होगा निर्धारण। Jharkhand में अब नए सिरे से होल्डिंग टैक्स का निर्धारण किया जाएगा। इसको लेकर नगर विकास विभाग ने सभी नगर निगम और नगर परिषद को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। अब नए फॉर्मूले पर होल्डिंग टैक्स का निर्धारण किया जाएगा। बता दें, राज्य के शहरी नगर निकाय क्षेत्रों में होल्डिंग टैक्स की दरों में बदलाव किए गए हैं। राज्य सरकार के फैसले के बाद नगर विकास विभाग ने इस संबंध में सभी नगर निकाय क्षेत्रों को इस पर अमल करने को कहा है। जारी दिशा निर्देश के तहत Ranchi, कोडरमा सहित कुछ जिलों के नगर निकायों ने होल्डिंग टैक्स में बदलाव करते हुए इसे लागू भी कर दिया है। तपोवन में अयोध्या की तरह बनेगा भव्य श्री राम जानकी मंदिर। ऐतिहासिक तपोवन मंदिर का सौंदर्यीकरण होना है। जल्द ही ये मंदिर अयोध्या के श्री राम मंदिर की तरह दिखाई देगा। उसी तर्ज पर तपोवन मंदिर का प्रारूप भी तैयार किया गया है। इसका डिजाइन जाने माने आर्किटेक्चर सीवी सोनपुरा ने किया है। तपोवन मंदिर के महंत ओम प्रकाशन शरण के अनुसार नए प्रारूप के अनुरूप मंदिर का शिलान्यास जल्द ही किया जाएगा, जिस पर प्रारंभिक लागत करीब 200 करोड़ है। ये श्रद्धालुओं के द्वारा दिए जाने वाले सहयोग राशि से तैयार होगा। बता दें, अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर से मिलता जुलता बनने वाले नए तपोवन मंदिर की भव्य दूर से ही दिखाई देगी। अयोध्या में भगवान श्री राम मंदिर में तीन शिखर हैं, मगर तपोवन मंदिर में विराजित देवी देवताओं की संख्या अधिक होने के कारण यहाँ मंदिर में तीन से ज़्यादा शिखर होंगे।
राज्यपाल ने ली पूर्व सैनिकों की सुध। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन सैनिक कल्याण बोर्ड की बैठक में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने कहा है कि पूर्व सैनिक भगवान तुल्य हैं और उनके आश्रितों को किसी भी तरह की परेशानी नहीं होनी चाहिए। बता दें, Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राजभवन से सैनिक कल्याण बोर्ड की मैनेजिंग कमेटी की बैठक की। उन्हें जब पता चला कि मैनेजिंग कमेटी का गठन नहीं होने की वजह से अगस्त 2020 से बैठक नहीं हुई है तो वे आश्चर्य में पड़ गए। उन्होंने दुख व्यक्त करते हुए निर्देश दिया है कि हर छह माह पर सैनिक कल्याण बोर्ड के मैनेजिंग कमेटी की बैठक सुनिश्चित की जाए। पशु चिकित्सकों को भी मिले मानव चिकित्सक के समान सुविधा। मंगलवार को Jharkhand पशु चिकित्सा सेवा संघ के एक शिष्टमंडल ने राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान कृषि मंत्री से पशु चिकित्सकों ने पशु चिकित्सा सेवा के पदों के पुनर्गठन के साथ साथ प्रोन्नति पद 50 प्रतिशत सहित अन्य सुविधा देने की मांग की, जिस पर कृषि मंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया है। वहीं पशु चिकित्सकों की कमी को देखते हुए पशु चिकित्सा संघ ने कृषि मंत्री से मांग किया है कि यदि उन्हें मानव चिकित्सकों के समान सुविधा और वेतन दिया जाएगा तो उनके कार्य क्षमता में सुधार होगी। साथ ही उनके प्रस्ताव को स्वीकृति मिलने के बाद पशु चिकित्सकों की कार्य कुशलता में भी वृद्धि होगी। Ranchi सदर अस्पताल का शुभारंभ। राजधानी Ranchi में सदर अस्पताल के नए भवन का शुभारंभ मंगलवार को कर दिया गया है। करीब पंद्रह वर्ष बाद सदर अस्पताल के 520 बेड का नया भवन में आम लोगों के लिए पूरी तरह से खोल दिया गया है। अस्पताल के शुभारंभ में न ही स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पहुंचे, न ही सांसद संजय सेठ और न ही विधायक सीपी सिन्हा ने पहुंचे। इन सभी का इंतजार होता रहा, लेकिन जब ये माननीय नहीं पहुंचे तो सिविल सर्जन ने खुद ही अस्पताल का शुभारंभ कर दिया। मालूम हो कि नए भवन का उद्घाटन ऑनलाइन मुख्यमंत्री ने 23 जनवरी को कर दिया था, लेकिन स्टाफ के अभाव में अस्पताल शुरू नहीं हो पाया था। अभी 450 स्टाफ की बहाली आउटसोर्स से की गई है। गुमला में रामनवमी को लेकर पुलिस अलर्ट। गुमला जिले में निकलने वाले रामनवमी पर्व के जुलूस को लेकर गुमला पुलिस अलर्ट है। गुमला शहर के विभिन्न अखाड़ों और पूजा समिति के युवाओं के बीच 400 पीस टी शर्ट का वितरण पुलिस द्वारा किया गया। मंगलवार को एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब गुमला थाना पहुंचे, जहां युवाओं के बीच टी शर्ट का वितरण किया। वहीं एसपी ने रामनवमी पर्व के मद्देनजर थाना प्रभारी गुमला के साथ विधि व्यवस्था के संबंध में समीक्षा की। सभी अखाड़ा एवं निकलने वाले जुलूस के रूटों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के क्रम में गुमला थाना अंतर्गत सभी अखाड़ा आयोजकों से शांतिपूर्ण तरीके से रामनवमी पर्व मनाने के संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश भी दिया गया।
सोनी हत्याकांड न्याय की मांग को लेकर कोडरमा में कैंडल मार्च। कोडरमा जिला अंतर्गत डोमचांच थाना क्षेत्र के ढाबा रोड निवासी सोनाली उर्फ सोनी को न्याय दिलाने के लिए प्रखंड वासियों ने मंगलवार को टैक्सी स्टैंड स्थित दुर्गा मंदिर से कैंडल मार्च निकाला। मार्च डोमचांच बाजार, शहीद चौक, महथाडीह आदि स्थलों पर पहुंचा। करीब एक किलोमीटर लंबी इस मार्च के दौरान लोगों की भारी भीड़ देखी गई। लोग हत्यारों को फांसी देने और फरार आरोपियों को शीघ्र गिरफ्तार करने की मांग कर रहे थे। बता दें, कैंडल मार्च में शामिल लोग सोनाली के लिए इंसाफ की मांग करने वाला तख्ती लेकर चल रहे थे। उम्र कैद की सजा काट रहे 24 कैदी जल्द होंगे रिहा, सीएम Hemant. Jharkhand राज्य सजा पुनरीक्षण परिषद की बैठक मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में संपन्न हुई। इस बैठक में आजीवन सजा काट रहे 50 कैदियों की रिहा की समीक्षा हुई। इस दौरान अदालत संबंधित जिलों के पुलिस अधीक्षक, जेल अधीक्षक और प्रोबेशन पदाधिकारी से विचार विमर्श के बाद 24 कैदियों के रिहा करने पर सहमति बनी है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जो भी कैदी रिहा किए जाते हैं उनका डाटा बैंक बनाया जाए। जेल से निकलने के बाद इन कैदियों की गतिविधियों की ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग की व्यवस्था होनी चाहिए। साथ ही कहा है कि समय समय पर इन कैदियों की प्रॉपर काउंसलिंग भी होनी चाहिए। इसके अलावा इन्हें सरकार की योजनाओं से भी जोड़ा जाए ताकि वे मुख्य धारा से जुड़ रहे हैं। वहीं जरूरतमंद कैदियों के पुनर्वास की भी व्यवस्था होनी चाहिए। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेलों में पदक जीतने वाले को नगद पुरस्कार देगी सरकार। Jharkhand सरकार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने और राज्य को गौरवान्वित करने वाले खिलाड़ियों एवं उनके प्रशिक्षकों को प्रोत्साहित करेगी। राज्य सरकार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेलों में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों प्रशिक्षकों को नगद पुरस्कार देकर सम्मानित करेगी। इस स्तर की प्रतियोगिता में भाग लेने वाले खिलाड़ियों को भी इसका लाभ मिलेगा। हालांकि शर्त यह है कि खिलाड़ियों को जिन खेलों में पदक मिले हो या जीते हो उन खेलों को अंतर्राष्ट्रीय या भारतीय ओलंपिक संघ से मान्यता मिली हो। यह भी शर्त है कि खिलाड़ियों को 10 जून 2022 के बाद आयोजित खेल प्रतियोगिता में पदक मिला हो या फिर भागीदारी ली हो। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.